सभी विद्यार्थियों को नमस्ते। विद्यार्थियों, इस वीडियो के अंतर्गत हम NIOS और राजस्थान स्टेट ओपन स्कूल कक्षा दस में जो गृह विज्ञान विषय है, जिसका विषय कोड दो सौ सोलह है, उसके महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न पर हम चर्चा करेंगे। इससे पिछले वीडियो में मैंने पार्ट एक और पार्ट दो के जो महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न बन रहे थे उसका वीडियो बनाया है, तो आप उस वीडियो को देखें और अपनी परीक्षा की तैयारी अच्छे से जारी रखें। और जो ये जो प्रश्न है तो आपको पता है कि आपका जो गृह विज्ञान का पेपर होता है उसमें लमसम दस से बारह क्वेश्चन MCQ के आते हैं। तो जो भी आपके पाठ में महत्वपूर्ण प्रश्न बन रहे हैं MCQ के, वो मैं इस वीडियो के अंतर्गत लेके आ रही हूँ। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें, तो मेरे, मैं जो भी वीडियो लेके आऊँगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप उसको शेयर करें और लाइक करें। तो आज हम देखते हैं इसके अंतर्गत पार्ट नंबर तीन और पार्ट नंबर चार के वस्तुनिष्ठ प्रश्न। पार्ट नंबर तीन है भोजन समूह। तो भोजन समूह ये पाठ का नाम है। इसका पहला प्रश्न है, भोजन समूह कहलाता है। ऑप्शन ए है पोषक तत्वों में वृद्धि करना, बी है पोषक तत्वों की कमी करना, सी है पोषक तत्वों को हटाना, डी है उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर है ए, पोषक तत्वों में वृद्धि करना। प्रश्न संख्या दो है, छोटे बच्चों के लिए सर्वोत्तम आहार माना जाता है। तो ए है अंडे, बी दूध, सी फल, डी सब्जियाँ। तो इसका आंसर है दूध। हमें पता है कि छोटे बच्चे हैं वो माँ का दूध का ही सेवन करते हैं, ठीक है। तो ये है इसका आंसर बी, दूध। प्रश्न संख्या तीन है, खट्टे और रसीले फलों में पाया जाता है। ऑप्शन ए है विटामिन ए, ऑप्शन बी है विटामिन बी, ऑप्शन सी है विटामिन सी, ऑप्शन डी है विटामिन डी। तो इसका आंसर है जो भी खट्टे फल है, जो भी रसीले फल है, हमें पता है कि उसमें विटामिन सी पाया जाता है, तो इसका आंसर है सी, विटामिन सी। प्रश्न संख्या चार है, एक किशोर बालक की प्रतिदिन लगभग ऊर्जा की आवश्यकता होती है। जो भी किशोर बालक है उसको प्रतिदिन ऊर्जा की आवश्यकता होती है। ऑप्शन ए है चौबीस सौ से छब्बीस सौ किलो कैलोरी, ऑप्शन बी है दो हज़ार से बाईस सौ किलो कैलोरी, ऑप्शन सी है तीन हज़ार से चौंतीस सौ किलो कैलोरी, ऑप्शन डी है एक हज़ार से दो सौ किलो कैलोरी। तो इसका आंसर है ए, चौबीस सौ से छब्बीस सौ किलो कैलोरी। प्रश्न पाँच है, भोजन नियोजन को प्रभावित करने वाले कारक हैं। तो इसका ऑप्शन ए है मौसम में उपलब्धता, ऑप्शन बी है मौसम, ऑप्शन सी है व्यवसाय और ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। तो हमें पता है कि जो भी हम भोजन नियोजन करते हैं, यानी हमारे किचन में क्या खाना बनने वाला है उसका हम पहले से ही योजना बना लेते हैं, हमारे माइंड में बना के रखते हैं या फिर हम मेन्यू बना के रखते हैं, ठीक है। तो वो किस आधार पर बनती है? मौसम में उपलब्धता, यानी उस समय कौन सा मौसम चल रहा है, उस मौसम के अंदर कौन सी सब्जियां हमें बाजार में उपलब्ध हो रही है, वही सब्जियां हम लेके हमारे घर पर ले आते हैं। और मौसम, मौसम कैसा है, सर्दी का मौसम है या गर्मी का मौसम है। सर्दी के मौसम में अलग तरह की सब्जियाँ आती हैं, है ना, हम अलग तरह का भोजन खाना पसंद करते हैं ताकि हमारे शरीर को थोड़ी हमें ऊर्जा मिल सके, हमारा शरीर गर्म रह सके। ठंडी के मौसम में जो सॉरी गर्मी के मौसम में है वो हम थोड़ा ठंडा ठंडा वाले भोजन जो ठंडा हमारे शरीर को ठंडक प्रदान करे, ऐसे भोजन को हम खाना पसंद करते हैं।
व्यवसाय, अब देखो जो व्यक्ति जिस तरह का व्यवसाय करता है उसको उसी तरह का भोजन की आवश्यकता होती है। मान लो कोई मजदूर है, बेलदार है, है ना, किसान है, शारीरिक श्रम करने वाले हैं, रिक्शा चालक हैं, ये क्या करते हैं, ज़्यादा शारीरिक श्रम करते हैं, जिसकी वजह से उनको ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो ऐसे व्यक्तियों को ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, है ना, इससे संबंधित जो है भोजन भोज्य पदार्थ दिया जाता है। इसके अलावा जो कुछ जो व्यक्ति थोड़ा है ना ज़्यादा मेहनत का कार्य नहीं करता, जैसे मान लो कोई अध्यापक है या कोई ऑफिस में बैठे बैठे ही कंप्यूटर को काम कर रहा होता है, तो उसको ज़्यादा शारीरिक रूप से मेहनत नहीं करनी पड़ती, तो उसको थोड़ा कम जो है ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो उसके आधार पर, व्यवसाय के आधार पर भी हम अपने किचन में भोजन का चयन करते हैं। तो उपयुक्त सभी, तो इससे संबंधित इसका आंसर है उपयुक्त सभी। प्रश्न संख्या छः है, संतुलित आहार वह आहार है। तो ए है जिसमें सभी पोषक तत्व सही अनुपात में हो, बी है सभी पोषक तत्व एक निश्चित अनुपात में ना हो, सी है जो खाने में स्वादिष्ट हो, डी है जो खाने में मीठा लगे। तो इसका आंसर है ए, जिसमें सभी पोषक तत्व सही अनुपात में हो। तो देखो इससे, इस वीडियो से संबंधित यानी कि ये जो पाठ मैं आपको बता रही हूँ उससे संबंधित सारे पाठों को मैंने होम साइंस के जितने भी पाठ है कक्षा दस में वो मैंने इस चैनल पर पढ़ा रखे हैं। तो वहाँ पर प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर होम साइंस की कक्षा दस में जो प्लेलिस्ट है वहाँ पर जाके आप चैप्टर को भी पढ़ सकते हो। साथ में ही एक प्लेलिस्ट और बनी हुई है जिसमें होम साइंस कक्षा दस में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो आपके पाठ से संबंधित क्वेश्चन है, इसके अलावा कुछ अन्य महत्वपूर्ण क्वेश्चन भी मैंने डाले हुए हैं, तो उनसे संबंधित वीडियो भी आप देख सकते हो और आपके होम साइंस की तैयारी कर सकते हो। इसके अलावा हिंदी के हैं, अन्य विषय को भी डाले हुए हैं, तो आप वहाँ पर चैनल पर जाके प्लेलिस्ट देखकर जो भी आपका सब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग आप तैयारी कर सकते हो। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे। तो इसका आंसर है ए, जिसमें सभी पोषक तत्व सही अनुपात में हो। अब देखो प्रश्न संख्या सात है, आहार का मुख्य घटक है। ए मैदा, बी दलिया, सी अनाज, डी विटामिन ए। तो इसका आंसर है सी अनाज, यानी अनाज है जो आहार का हमारा मुख्य घटक होता है। हम खाना खाते हैं तो उसमें अनाज शामिल होते हैं, ठीक है, तो अनाजों से बने हुए भोज्य पदार्थ हम बहुत ज़्यादा मात्रा में खाते हैं, तो इसका आंसर है सी। प्रश्न संख्या आठ है, शर्करा में पाया जाने वाला पौष्टिक तत्व है। तो ऑप्शन ए है लोह तत्व, बी रेशा, सी कार्बोहाइड्रेट, डी प्रोटीन। तो इसका आंसर है सी कार्बोहाइड्रेट। प्रश्न संख्या नौ है, प्रोटीन के मुख्य स्रोत है। ए दालें और फलियां, बी अंडे, सी दूध, डी उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर आएगा उपरोक्त सभी, क्योंकि जो शाकाहारी है वो दालें खा सकते हैं, फलियां खा सकते हैं, लेकिन जो मांसाहारी है वो अंडे का सेवन, मांस मच्छी का सेवन कर सकते हैं और दूध। तो दाल, फलियां, अंडे, दूध, इनमें सभी में प्रोटीन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। प्रश्न संख्या दस है, भोजन पिरामिड दर्शाता है। तो भोजन पिरामिड जो त्रिभुज आकार का आपके चैप्टर में दे रखा है उसमें पांचों भोजन समूह को शामिल किया गया है और वो ये बताता है कि पांचों भोजन समूह में से हमें हमारे भोज्य पदार्थ में सारे भोजन को थोड़ा थोड़ा मात्रा में शामिल करना है ताकि हमें सभी पोषक तत्व हमें प्राप्त हो सके। तो इसका ऑप्शन दे रखा है ए पांच भोजन समूह, बी कैलोरी, सी ऊर्जा, डी आयु के अनुसार भोजन। तो भोजन पिरामिड हमें दर्शाता है पांच भोजन समूह को।
अब है पार्ट नंबर चार, भोजन पकाने की विधियाँ। तो देखो, पहले हमने जो है पिछले पार्ट के अंदर हमने देखा भोजन समूह कि कौन कौन से भोजन समूह होते हैं। अब हम देखेंगे कि अब उन भोजन समूह को कैसे पकाया जाता है, भोजन किस तरह से पकाया जाता है। तो भोजन पकाने की विधियाँ कौन कौन सी हैं? तो पहली बात तो यह कि भोजन पकाते क्यों है, ठीक है। तो इससे प्रश्न बन गया कि भोजन पकाने का महत्व क्या है। यह महत्व है, ए भोजन सुपाच्य हो जाता है, बी रंग स्वाद गंध में वृद्धि हो जाती है, सी पकाने से भोजन सुरक्षित रहता है, डी उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर है सी, डी उपयुक्त सभी। क्यों हमें पता है कि भोजन पकाने से क्या होता है, सुपाच्य होता है, है ना। जब हम भोजन को पका लेते हैं उसका रंग है, स्वाद है, गंध है, उनमें वृद्धि हो जाती है और पकाने से भोजन सुरक्षित भी रहता है, वो लंबे समय तक चलता है। अगर वो भोजन पदार्थ कच्चा रहेगा, है ना, तो वो जल्दी से ख़राब हो जाएगा। तो इसके अलावा भी जो भोजन पकाने के जो महत्व है उसके अन्य पॉइंट भी दे रखे हैं, तो आप चैप्टर में देखकर भी पढ़ सकते हो। तो आपको अगर पॉइंट याद रहेंगे तो आप आराम से उसका आंसर लिख दोगे। प्रश्न संख्या दो है, भोजन पकाने की एक विधि है। तो देखो, भोजन पकाने की तीन विधियाँ दे रखी है, मुख्य रूप से तीन विधि है, नम विधि, सूक्ष्म विधि और तेल में पकाने की विधि। तो देखो, नम विधि है, नम का मतलब होता है पानी में पकाना, और शुष्क का मतलब होता है जिसमें पानी का प्रयोग नहीं किया जाता, सीधे ही आँच में पकाया जाता है, ठीक है। और तेल में तलना मतलब तेल में तला जाता है। तो देखो, नम विधि जो है उसके भी चार प्रकार दे रखे हैं। तो नम विधि में पकाने के चार प्रकार है, जैसे कि पानी का उपयोग हम कहाँ कहाँ करते हैं, उबालना, सब्जी को उबालते हैं, है ना, प्रेशर कुकर में पकाना, वहाँ भी पानी चाहिए हमें। इसके अलावा भाप में पकाना, वहाँ भी पानी चाहिए, और धीमी आंच में पकाना, तो उसके लिए पानी चाहिए। तो ये नम विधि में पकाने के चार प्रो मतलब चार विधियाँ हो गई। इसके अलावा सूक्ष्म विधि में पकाना, तो सूक्ष्म विधि में जैसे कि बेकिंग करना, ठीक है, जैसे कि बेकिंग करते हैं, तंदूर वगैरह बेक किया जाता है, सेका जाता है। इसके अलावा बिस्किट है, है ना, ब्रेड है, इस ये टोस्ट है, ये सभी क्या होते हैं, बेक किया जाता है। दूसरा है सूक्ष्म विधि के अंतर्गत भुनना, जो सीधे आँच पर भुना जाता है, जैसे कि बैंगन का भुनना होता है, मूंगफली भुनना है ना, तो ये आँच में सेका जाता है, ठीक है, भुनना। जो तीसरी है ग्रिल में पकाना, ग्रिल से पकाना, ग्रिल यानी सीख डाल के उसको पकाया जाता है। आपने कई बार किसी होटल वगैरह में देखा होगा, है ना, कबाब वगैरह ये उस पर आँच पर सीधे ही सेके जाते हैं। अब तीसरी विधि जो है वो है तेल में तलना। तो तेल में तलने की के दो तरीके हैं, एक तो डीप फ्राई करना, यानी कि हमने गहरे तेल में तला और एक हल्के तेल में तलना। तो इस तरह से विधियाँ है, इस विधियों को आपको ध्यान में रखना और किस तरह से उसको पकाया जाता है, उसको पकाने के क्या लाभ हैं, ठीक है। जो जो भी विधियाँ है, यानी कि टोटल तीन विधियाँ, तीनों विधियों के टोटल उप विधियाँ भी नौ विधियाँ दे रखी है। उन विधियों को आपको ध्यान रखना, वहीं से प्रश्न पूछा जाता है कि कौन सी विधि को किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है, उसकी विधि कैसी है, जैसे कि उबालने की विधि में भोजन को कैसे पकाया जाता है, या फिर प्रेशर कुकर में भोजन भोजन को कैसे पकाया जाता है, प्रेशर कुकर का तापमान कितना होता है, है ना, या जो भी विधियाँ है उसमें भोजन पकाने के क्या लाभ है, क्या हानियाँ हैं, भोजन पकाते समय हमें किन किन बातों की सावधानी रखनी चाहिए, पोषक तत्वों को सुरक्षित रखने के लिए हमें क्या करना चाहिए, पोषक तत्वों के संबंधन के लिए हम क्या क्या करें, वो सभी चीज़ें इस चैप्टर के अंदर दे रखा, तो बहुत ही आसान तरीका है।
तो इसका आंसर है तलना, यानी कि भोजन पकाने की एक विधि है। <clears throat> गला खराब हो रहा है, ठीक है, तो भोजन पकाने की एक विधि है तलना, धोना, सुखाना, ठंडा करना। तो इसका आंसर आएगा ए, तलना। <clears throat> प्रश्न संख्या तीन है, भाप के अत्यधिक दबाव की सहायता से भोजन को पकाया जाता है, प्रेशर कुकर में, कढ़ाई में, ओवन में या माइक्रोवेव में। अब आप ही बताइए कि ना दाब का, भाप का दबाव ज़्यादा कहाँ पड़ता है? तो हमें पता है कि प्रेशर कुकर में भाप बनती है, ठीक है, तो प्रेशर कुकर में जो है सौ डिग्री सेंटीग्रेड से भी ज़्यादा तापमान बन जाता है। तो देखो यहाँ पर प्रश्न बन रहा है, ये प्रश्न आया हुआ भी है कि प्रेशर डिग्री, प्रेशर कुकर का तापमान कितना हो जाता है, तो सौ डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक पहुँच जाता है। अब देखो प्रेशर कुकर में क्या होता है कि जो एल्यूमिनियम का बर्तन होता है जो थोड़ा मोटा होता है, है ना, आपने सभी के घर में प्रेशर कुकर होगा, तो उसके अंतर्गत क्या होता है कि जब भाप बनती है और नीचे से ताप लगता है या ताप का दाब, ताप लगता है और भाप का दाब लगता है, जिसकी वजह से क्या होता है जो भोज्य पदार्थ जल्दी पक जाता है और जो एक्स्ट्रा भाप होती है वो सीटी के जरिए बाहर निकल जाती है। तो प्रेशर कुकर में ये जो क्रिया है भाप की बनती है। अगला है प्रेशर कुकर आ गया, इसका आंसर प्रश्न संख्या चार है, सूक्ष्म ताप पर भोजन पकाने की विधि है, उबालना, तलना, बेक करना, भाप में पकाना। तो देखो इस तरह से प्रश्न आ सकता है, किसी भी विधि से आपकी उप विधियाँ पूछ सकता है। तो बेक करना, उबालना और भाप में पकाना नम विधिया का तरीका है, ठीक है, ये नम विधि के पकाने की विधियाँ है। बेक करना सूक्ष्म विधि में आ गया और तलना तेल में तलने वाली विधि है। तो इसका आंसर आएगा सी, बेक करना। प्रश्न संख्या पाँच है, किण्वन प्रक्रिया द्वारा बनाया जाता है। तो किण्वन का मतलब होता है जैसे कि किण्वन मतलब होता है जैसे कि मान लो इडली बनानी है तो सूजी को जो है दही में या छाछ के अंदर भिगो के रख दिया जाता है, है ना, घोल उसका रख दिया जाता है। तो उसके थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि जो है सूजी फूल के बड़ी हो, ज़्यादा हो गई, ज़्यादा मात्रा में दिखाई देती है। इसी प्रकार आटे को अगर हम दही में गूंदते हैं, ठीक है, तो जब हम गूंद के रख देते हैं थोड़ी देर बाद में आटा फूल जाता है। क्यों? क्योंकि उसमें किण्वन की विधि हुई है। तो जो अच्छे वाले जो सूक्ष्म सूक्ष्म जीवाणु होते हैं जो दही में थे या छाछ में थे, वही सूक्ष्म जीवाणु जब उस मैदा या सूजी या मैदा के साथ मिलते हैं तो उसकी पौष्टिकता में वृद्धि कर देते हैं। दोनों के ही पौष्टिक पोषक जो सूक्ष्म जीवाणु होते हैं वो वृद्धि करते हैं और पोषक तत्वों की वृद्धि कर देते हैं, ठीक है। तो ये किण्वन की प्रक्रिया कहलाती है। तो किसमें होती है? ए पराठा, बी हलवा, सी इडली, डी पापड़। तो इसका आंसर आएगा डी इडली। इडली को जब बनाते हैं तो उसके घोल को छाछ के अंदर भिगोया जाता है सूजी को, तो उससे जो सूजी है, दाल है, जो भी है जिससे भी इडली बनाई जाती है उसको छाछ में भिगोया जाता है या दही में भिगोया जाता है, दही डाला जाता है उसके अंदर, जिससे उसकी किण्वन की प्रक्रिया होती है। अब है प्रश्न संख्या छः, दो या दो से अधिक भोज्य पदार्थों को मिलाकर पोषक तत्वों को बढ़ाना कहलाता है। तो ए अंकुरण, बी संयोजन, सी मिश्रण, डी किण्वन। तो इसका आंसर आएगा बी संयोजन, यानी कि दो या दो से अधिक भोज्य पदार्थों को मिलाकर पोषक तत्वों की वृद्धि की। यानी मान लो आप लोग खिचड़ी बना रहे हो तो खिचड़ी के अंदर आप क्या बनाएँगे कि दालें भी डालोगे और साथ में चावल डालोगे, तो दो अलग अलग भोज्य पदार्थ हो गए। ये चावल अनाज की श्रेणी में आता है, दालें दालों की श्रेणी में आता है, दोनों को मिलाया आपने खिचड़ी बनाई। इसके अलावा भी अगर नमकीन खिचड़ी बना रहे हो तो आपने और उसमें वेजिटेबल डाल दिए, सब्जियाँ डाल दी, आलू डाल दिया, गोभी डाल दिया, जो भी आपके पास उपलब्ध है वो डाला आपने, तो उसमें और पोषक तत्वों की वृद्धि हो गई। तो ये क्या हुआ, पोषक तत्वों का संवर्धन हुआ। तो ये होता है संयोजन के अंतर्गत। संयोजन यानी कि मिलाना, अन्य अलग अलग भोज्य पदार्थों में से अलग अलग वस्तु सब भोज्य खाद्य पदार्थ को हमने मिला दिया, फिर उसका उससे हमने भोजन पकाया। प्रश्न संख्या सात है, सूर्य के प्रकाश द्वारा भोजन बनता है सोलर कुकर में, बी प्रेशर कुकर में, सी इंडक्शन चूल्हे में, डी माइक्रोवेव में। तो इसका आंसर आएगा ए सोलर कुकर में। प्रश्न संख्या आठ है, पोषक तत्वों के संरक्षण के लिए ए सब्जियों को काटने से पहले धोना चाहिए, बी सब्जियों के छिलके को पतला छीलना चाहिए, सी भोजन पकाते समय सोडा प्रयोग नहीं करना चाहिए, डी उपरोक्त सभी। तो देखो पोषक तत्वों के संरक्षण के लिए हमें क्या क्या सावधानी बरतनी है, तो ये तीन पॉइंट तो इसमें आए रखे हैं। इसके अलावा भी कई पॉइंट हैं जो आपके चैप्टर में दे रखा है, जैसे कि सोडे का प्रयोग नहीं करना है, भोजन को ढक के पकाना है, ज़्यादा मात्रा में उसको उबालना नहीं है या ज़्यादा सिजाना नहीं है, ठीक है, है ना, सब्जियों को मोटे मोटे रूप में काटना है, है ना, काटने से पहले ही धोना है उसको, ठीक है। जैसे चावल पकाते समय उतना ही पानी डालें जिसमें वो चावल पक जाए, उसका पानी को वेस्ट ना करें। अगर आप पनीर बना रहे हो तो पनीर के या, या किसी सब्जी को उबाल रहे हो तो जो पानी बचता है उसको आप फेंके नहीं, बल्कि उसका आटा गूंदने में इनमें उपयोग ले सकते हो, ठीक है। जो भी जड़ सब्जी है उसकी जड़ सब्जी के पत्ते को ना फेंक कर हम उससे भी उसको भी खाने में उपयोग ले सकते हैं। और खाने खाद्य पदार्थों के अंदर हम इमली है, दही है, नींबू है, इनका उपयोग करें, खट्टे पदार्थों का उपयोग करेंगे तो फिर उसका सम, उसके पोषक तत्वों में संवर्धन हो जाएगा। तो इस तरह से अन्य पॉइंट भी दे रखे हैं, तो आप वहाँ से पढ़ सकते हो, क्योंकि ये भी क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्जाम में कई बार बना हुआ है। तो इसका आंसर आएगा डी उपरोक्त सभी। प्रश्न संख्या नौ है, सूक्ष्म जीवाणु के कारण पोषक तत्वों में वृद्धि होती है, तो होती है किण्वन में। अभी हमने पढ़ा सूक्ष्म जीवाणु यानी कि दही के सूक्ष्म जीवाणु और भोज्य पदार्थ के जो पोषक तत्व है वो मिलके सूक्ष्म जीवाणु में वृद्धि करते हैं, यानी कि वो सूक्ष्म जीवाणु हमारे बॉडी के लिए लाभदायक होते हैं। तो दही में जो सूक्ष्म जीवाणु है वो हमारे शरीर के लिए लाभदायक है, इसलिए हम दही खाते हैं, ठीक है। तो ये आएगा किण्वन के अंतर्गत, तो इसका आंसर है सी किण्वन में। प्रश्न संख्या दस है, भोजन को पकाने से कच्चे भोजन भोजन के खाली स्थान नष्ट हो जाते हैं, तो ये आएगा आंसर इसका सूक्ष्म जीवाणु, ठीक है। तो भोजन जब पकाते हैं कच्चे भोजन को तो उसके सूक्ष्म जीवाणु नष्ट हो जाते हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह है, भोजन में जो बैक्टीरिया होता है उससे होता है ए तपेदिक, बी खांसी, सी बुखार, डी हैजा। तो इसका आंसर आएगा ए तपेदिक। जो भी कच्चा दूध होता है उसमें बैक्टीरिया होता है, अगर किसी कोई व्यक्ति कच्चे दूध का सेवन करता है तो उसको तपेदिक होने का यानी टीबी के रोग होने का खतरा रहता है। तो दूध को अच्छे से उबालना है, गर्म करना है, ताकि उसका जो सूक्ष्म जीवाणु जो बैक्टीरिया है वो खत्म हो जाए और वो हमारे लिए सुरक्षित रहे। प्रश्न संख्या बारह है, सूक्ष्म ताप विधि द्वारा भोजन पकाने में तापमान कितना होता है? तो ऑप्शन ए है 220 से 300 डिग्री सेंटीग्रेड, ऑप्शन बी है 400 से 500 डिग्री सेंटीग्रेड, सी है 100 से 200 डिग्री सेंटीग्रेड, डी है 50 से 100 डिग्री सेंटीग्रेड। तो इसका आंसर आएगा ए 220 से 300 डिग्री सेंटीग्रेड। तो सूक्ष्म विधि में जो उसमें हवा गर्म हो जाती है, ठीक है, जैसे कि तंदूरी रोटी तंदूर में सेकी जाती है, ठीक है, तो उसका जो अंदर की वायु है वो गर्म हो जाती है और भोजन पकता है, ये रोटियाँ सिक जाती है। तो ये थे आपके क्वेश्चन। अब पांचों पार्ट का क्वेश्चन हम अगले वीडियो में देखेंगे, वरना ये वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। तो छोटे छोटे क्वेश्चन आप, जो छोटे छोटे वीडियो से आपका जो MCQ की तैयारी हो जाएगी। इसके साथ ही अन्य जो महत्वपूर्ण प्रश्न है इस पार्ट से, इन पार्टों से बन रहे हैं, जो दो नंबर के आपके क्वेश्चन क्वेश्चन पेपर में आते हैं, कोई तीन नंबर का आता है, कोई चार नंबर का आता है, जो लघुतात्मक, अति लघुतात्मक, इस तरह से उसके उत्तर देने पड़ते हैं।
तो उनका वीडियो भी मैं जल्दी लेके आऊँगी, उस पर भी, भी काम चल रहा है, ठीक है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हमें भी मोटिव मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।